Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस सीरीज में हम डिस्कशन कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस कोचिंग के बारे में। आज से आपकी पढ़ाई बिल्कुल सुचारू रूप से, जिसमें हम विशेष तौर से हिमाचल प्रदेश को कवर अप करेंगे, क्योंकि हमने पहले ओल्ड क्वेश्चन पेपर से इसके पढ़ लिए, उसमें हमने समझ लिया कि किस तरह के जीके के प्रश्न वहाँ पे पूछे जा रहे हैं। कुछ ही दिनों में आपको जो हिमाचल प्रदेश का सामान्य ज्ञान है वो यहाँ पे इस लेक्चर के माध्यम से कंप्लीट करवाने की कोशिश की जाएगी। आज हम जो हिमाचल प्रदेश एक दृष्टि है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है हिमाचल प्रदेश का, उसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में जिले कितने हैं, बारह है। तहसीलों की संख्या की बात करें एक सौ अट्ठावन है। मंडलों की संख्या करिए, मंडल्स क्या होते हैं, इसके अंदर देखिए कुछ जिलों को आपस में बांट लिया जाता है। तो यहाँ पे हमारे बात करें हिमाचल प्रदेश में तीन मंडल है। शहरी निकायों की बात करें तो इनकी संख्या चौवन है। अभी हो सकता है जैसे पंचायती चुनाव भी प्रस्तावित है, इसमें कुछ अमेंडमेंट भी देखने को मिले। लेकिन बात करें उपमंडलों की संख्या की तो उपमंडलों की संख्या कितनी है, उनहत्तर है। हिमाचल प्रदेश में जो ब्लॉक होते हैं, जिसे बीडीओ ऑफिस भी कहा जाता है, उनकी संख्या कितनी है, अठहत्तर है। ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, बहुत बार परीक्षाओं में पहले भी पूछा जा चुका है। कस्बों की बात करें तो उनसठ कस्बे हैं हमारे छोटे से प्रदेश में। अब देखिए जो अगला प्रश्न है वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको ऐसे ही पता होना चाहिए जिस विभाग में आप सरकारी नौकरी करने जा रहे हैं, आपसे पूछा जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश में पुलिस थानों की संख्या कितनी है, तो आप उसका उत्तर करेंगे एक सौ पच्चीस। और ग्राम पंचायतों की संख्या बात करें तो इस समय हिमाचल प्रदेश में आ, करीब बत्तीस सौ छब्बीस ग्राम पंचायतें हैं। ठीक है, जैसा मैंने आपको पहले भी कहा कि इसी वर्ष हिमाचल प्रदेश में पंचायत पंचायतों के चुनाव भी प्रस्तावित है। आ, तो चुनावों से पहले की यदि बात करें, अभी इसमें हो सकता है कुछ सरकारें इसमें और नई पंचायतों को जोड़ें, जैसे नगर निगमों को भी बढ़ाने की बात चल रही है, क्योंकि एट प्रेजेंट हमारे पास दो ही नगर निगम है, शिमला और धर्मशाला। तो याद रखिएगा बत्तीस सौ छब्बीस पंचायतें हैं हमारे इस प्रदेश में। गाँव की संख्या की बात करें तो करीब बीस हज़ार छः सौ नब्बे गाँव हैं। प्रदेश में से सांसदों की कुल संख्या, दीजिए, this is very important question, आप तो सबसे ज़्यादा इसी प्रश्न में कंफ्यूज होते हैं, बहुत से बच्चे इसका उत्तर गलत भी करते हैं, लेकिन आप सही ढंग से वीडियो सुनेंगे तो आप इस प्रश्न को कभी भी गलत नहीं कर पाएंगे। देखिए क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश में सांसदों की संख्या कितनी है, कुल कितना प्रतिनिधित्व करते हैं, तो उसका उत्तर क्या होगा, सात होगा। ठीक है जी। अब सांसद कौन होते हैं, देखिए हमारे प्रदेश से लोकसभा के लिए चार सांसद चुने जाते हैं, मंडी से चुने जाते हैं, शिमला से चुने जाते हैं, उसके बाद कांगड़ा और हमीरपुर है। इन चारों में से जो शिमला वाली सीट है रिजर्व रहती है। इसी तरह से हमारे पास क्या है, राज्यसभा के लिए तीन सांसद चुने जाते हैं। जब कुल सांसदों की बात की जाती है तो हमारा जो प्रदेश है वो लोकसभा के लिए चार और राज्यसभा में तीन सांसदों का प्रतिनिधित्व करता है।
इसी के साथ में मिलता जुलता प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में जो विधानसभा है उसकी कितनी सीट्स है? 68 सीट्स है। वर्तमान में जो हमारे मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर जी है, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय जी है, विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री जी है। ये चीज़ें भी आपने याद रखनी है। और देखिए यहाँ पे जो अक्षांश है इसको आप खुद याद कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए ये कई बार अक्षांश और देशांतर पूछ लिया जाता है कि जो हमारा लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड है उसमें हमारा हिमाचल प्रदेश कहाँ जैसे पड़ता है। ये आपको खुद ही रट्टा मार के याद करना पड़ेगा। इसका मैं आपको ट्रिक्स दे देता हूँ। देखिए बत्तीस से शुरू करेंगे आप, यहाँ पे बत्तीस से दो डिग्री से लेकर देखिए आगे कहाँ तक जाता है, चालीस तक जाता है, तैंतीस से लेकर चालीस तक। आप इसको देखिए बढ़ रहा है अगली तरफ, इस तरह से याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव से शुरू होगा और सेवेंटी नाइन की तरफ जा रहे हैं, तो आप इस तरह से इसको रिमेंबर कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में बारह जिले हैं और क्षेत्रफल की बात करें तो पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में हमारा यह प्रदेश फैला हुआ है और इसी भूमि को बारह जिलों में विभाजित भी किया गया है, जिसमें कांगड़ा की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। क्षेत्रफल के आधार पर बात करें तो लाहौल स्पीति का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, 2011 की जनसंख्या बात करें, 2000 वर्ष 2011 की जो सेंसिस हुई है ये पंद्रहवीं सेंसिस थी, इसको भी याद रखिएगा। और अब जो हमारे पास 2021 में सेंसिस होगी ये सोलहवीं जनसंख्या जनगणना होगी। ये प्रश्न भी आपको जरूर देखने को मिलेगा किसी न किसी परीक्षा में। तो हिमाचल प्रदेश की जो पंद्रहवीं सेंसिस हुई थी, जनगणना हुई थी, उसके मुताबिक यदि बात करें तो हमारे प्रदेश की जनसंख्या अठासठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो है और वर्तमान में सेवेंटी लाख के आसपास हमारे प्रदेश की जनसंख्या हो चुकी है। ऊंचाई की बात करें तो हिमाचल प्रदेश समुद्र तल से 350 मीटर से लेकर 6975 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। जनसंख्या में बात करें तो पुरुषों का प्रतिनिधित्व थोड़ा सा ज़्यादा है, चौंतीस लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर पुरुष हैं हमारे इस प्रदेश में। और महिलाओं की बात करें तैंतीस लाख बासी हज़ार सात सौ उनतीस महिलाएँ हैं। Next question is very important, अच्छे से आप इसको रिमेंबर कर लीजिएगा। डेंसिटी, डेंसिटी का मतलब होता है घनत्व, मतलब जो हमारा क्षेत्रफल है पचवंजा हज़ार छः सौ तिहत्तर किलोमीटर, उसमें कितने जो हमारा टोटल पॉपुलेशन है उसका जनसंख्या घनत्व कितना बैठता है। तो यहाँ पे देखिए प्रति वर्ग किलोमीटर ये होता है। तो हिमाचल प्रदेश में एक हज़ार की जनसंख्या की बात करें तो एक सौ तेईस क्या है हमारा डेंसिटी है। आपने बस एक सौ तेईस को याद रखना है, हिमाचल प्रदेश की डेंसिटी कितनी है, एक सौ तेईस है। और next one is very important, यदि हम बात करें पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या, तो दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के अनुसार नौ सौ बहत्तर क्या है पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या, मतलब महिलाओं की संख्या हमारे प्रदेश में कम है। जन्म दर प्रति वन थाउजेंड बात करें बाईस दशमलव एक, मृत्यु दर प्रति वन थाउजेंड बात करें सेवन पॉइंट दो प्रतिशत यहाँ पे हमारे प्रदेश में है।
खाद्यान्न उत्पादन मीट्रिक टन में 1619 मीट्रिक टन का उत्पादन होता है। Next one is also very important question. यहाँ पे बात की जा रही है एजुकेशन रेट की, तो 2011 की सेंसस के अनुसार जो हमारा प्रदेश है बासी दशमलव अस्सी प्रतिशत हमारा जनमानस यहाँ का पढ़ा लिखा है। यदि हम पुरुषों की बात करें तो 89.53% पुरुष पढ़े लिखे हैं। महिलाओं की बात करें सेवन फाइव पॉइंट नाइन थ्री प्रतिशत महिलाएँ साक्षर है। ये प्रश्न विभिन्न तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पहले पूछा जा चुका है, हो सकता है आपकी परीक्षा में भी प्रश्न पूछ लिया जाए। भारत की बात करें तो भारत का जो सबसे साक्षर राज्य है उसका नाम है केरल। हिमाचल प्रदेश में दो नगर निगम है, कहाँ कहाँ पर है? शिमला में है और दूसरा धर्मशाला में है। शिमला सबसे पुराना नगर निगम है और अभी हाल ही में तीन और नगर निगमों को बनाने की मांग उठ रही है। यदि आप हर रोज़ सुबह हमारा छः बजे करंट अफेयर्स का वीडियो सुनते हैं तो उसमें हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवरेज देते हैं। और आज की डेट में हम बात करें विभिन्न तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत से प्रश्न हमारे हिमाचल प्रदेश समग्र अध्ययन किताब से सीधे सीधे पूछे जा रहे हैं। हाल ही में जो लेक्चरर स्कूल कैडर हिस्ट्री की परीक्षा हुई थी, डीलेट की परीक्षा हुई थी, एचपी बोर्ड द्वारा उसका आयोजन किया गया था, उन परीक्षाओं में शत प्रतिशत प्रश्न हमारे इसी किताब से पूछे गए थे। किताब का नाम है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब। इस किताब को आप हमारी website Elite Study co dot in से प्राप्त कर सकते हो। बात करें हिमाचल प्रदेश में जल विद्युत क्षमता की, तो हमारे प्रदेश में सताईस हज़ार चार सौ छत्तीस मेगावाट क्या है जल विद्युत क्षमता है, इतनी यहाँ से बिजली उत्पन्न की जा सकती है। लेकिन अभी तक दोहन की बात करें सरकारी आंकड़ों के मुताबिक दस हज़ार तीन सौ इक्यावन मेगावाट का ही दोहन हम कर पाए हैं। This is also very important. पिछली बार एचएस की परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था और ऐसा नहीं है कि एचएस की परीक्षा में पूछा गया तो बहुत बड़ा प्रश्न है, आपसे भी पूछा जा सकता है, क्योंकि आपको भी पुलिस कांस्टेबल में एक बहुत ही बड़े कंपटीशन को भी बीट करना होगा। नेक्स्ट वन इज, अगला प्रश्न है क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में भारत देश में हिमाचल प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो यहाँ पे देखिए अठारहवां है। आजकल I think सेवनटीन पे पहुँच गया होगा, क्योंकि अभी जैसे जम्मू कश्मीर है उसका स्टेटस वहाँ से छीन लिया गया है। तो इस तरह के छोटे छोटे प्रश्नों में यदि इस तरह का वेरिएशन आता है तो उसे आप अपने बुद्धि के आधार पर उसे रेक्टिफाई कर सकते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो हमारा प्रदेश सेवेंटी सेकेंड पोजीशन पर आता है। और हिमाचल प्रदेश का जो उच्च न्यायालय है, हिमाचल प्रदेश में एकमात्र उच्च न्यायालय और कहाँ पर है, हमारी जो कैपिटल है वहीं पर उसको स्थापित किया गया है शिमला में। याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल है, एक शिमला और दूसरी धर्मशाला। धर्मशाला को भी सरकार के द्वारा नोटिफाइड कर दिया गया है। चीफ प्रोविंस के रूप में हिमाचल प्रदेश का उदय कब हुआ? देखिए हिमाचल प्रदेश 15 अप्रैल 1948 को अस्तित्व में आया था, याद रखिएगा। उस समय चार जिले थे। चार जिले आपको कैसे याद रखने हैं? एम से आपको मंडी याद रखना है और एम से ही आपको महासू याद रखना है, ठीक है। उसके बाद हमारे हिमाचल प्रदेश के जो पहले मुख्यमंत्री बने थे उनका नाम क्या था? डॉक्टर यशवंत सिंह परमार। उनका संबंध कहाँ से था? सिरमौर से था। देखिए मंडी आ गया, महासू आ गया, स से आपने सिरमौर को पकड़ा और लास्ट में आपने चंबा में चले जाना है जहाँ पे मिंजर मेले का आयोजन किया जाता है। This is very important. तो देखिए 15 अप्रैल 1948 को जब ये हमारा प्रदेश बना था तो चार जिले थे, मंडी, महासू, सिरमौर और चंबा। I think आप कभी भी इस प्रश्न को नहीं भूलेंगे। हिमाचल प्रदेश को ग श्रेणी राज्य का दर्जा कब दिया गया? सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हिमाचल प्रदेश को ग श्रेणी यानी पार्ट सी का दर्जा दिया गया था। आपसे ऐसे प्रश्न यहाँ से जो अगले चार पांच प्रश्न है यहाँ से तो एक प्रश्न आपको मैं गारंटी देता हूँ यहीं से आपको एक प्रश्न आने वाला है। हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश कब बना था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर तक हिमाचल प्रदेश क्या बना था? केंद्र शासित प्रदेश बना था। हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य की प्राप्ति कब हुई? तो उसका सही उत्तर आप करेंगे 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य की प्राप्ति हुई थी। क्षेत्रफल क्षेत्रीय परिषद का गठन हिमाचल प्रदेश में कब किया गया? अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। और हिमाचल प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हिमाचल प्रदेश का पुनर्गठन किया गया है। पूर्ण राज्य दिवस की बात करें तो पूर्ण राज्य दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को और हमारा रिपब्लिक डे होता है, भारत का रिपब्लिक डे मनाया जाता है 26 जनवरी को। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि हिमाचली दिवस कब मनाया जाता है तो इसे कहा जाता है 15 अप्रैल, ठीक है। यदि पहाड़ी दिवस कब मनाया जाए तो आप उसका उत्तर करेंगे एक नवंबर, यानी अब आप याद रखेंगे एक नवंबर को मनाया जाता है पहाड़ी दिवस, पंद्रह अप्रैल को मनाया जाता है हिमाचल दिवस और पूर्ण राज्य दिवस हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है पच्चीस जनवरी को। ये तीनों फैक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी परीक्षा में बैठेंगे ये प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा। यदि बात करें हिमाचल प्रदेश के कुल गांवों में कितने प्रतिशत जनसंख्या तक बिजली की पहुंच सुनिश्चित हो चुकी है तो इसका उत्तर होगा हंड्रेड परसेंट। और सड़कें हिमाचल प्रदेश में करीब सैंतीस हज़ार किलोमीटर तक सड़कों का नेटवर्क फैल चुका है। लिंग अनुपात आपको मैंने पहले भी बता दिया कि नौ सौ बहत्तर है हमारा, ठीक है। फलों का औसतन उत्पादन की बात करें नौ लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ सतासी टन के आसपास है। औसतन जो वर्षा होती है हमारे इस प्रदेश में वो one four six nine M M के आसपास होती है। राज्य पशु की बात करें तो जो हमारा राज्य पशु है वो बर्फानी तेंदुआ है, इसे भी आपने याद रखना है। राज्य पक्षी क्या है? जजुराना है। और जो पशु की बात करें तो पशु क्या है? बर्फानी तेंदुआ है। राज्य वृक्ष, राज्य वृक्ष हमारा देवदार है और राज्य फूल गुलाबी बुरांस है, ठीक है जी। और आगे देखिए राज्य फूल गुलाबी बुरांस आपको बताया, राज्य खेल वॉलीबॉल है, राज्य भाषा हमारी हिंदी है। This is very important, एक बार मैं पुनः रिपीट करता हूँ क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बहुत बार पूछे जाते हैं। यदि हम बात करें हमारा राज्य पशु की बर्फानी तेंदु, राज्य पक्षी की बात करें जजुराना, राज्य वृक्ष की बात करें स्टेट ट्री जिसे कहा जा सकता है इंग्लिश में देवदार है, राज्य फूल गुलाबी बुरांस है, राज्य खेल वॉलीबॉल है, राज्य भाषा हिंदी है। और हिमाचल प्रदेश में पांच नदियां बहती है, कौन कौन सी है? सतलुज, ब्यास, रावी, यमुना और चिनाब। याद रखिएगा जो सतलुज नदी है ये हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है, जल प्रवाह की दृष्टि से बात करें तो चिनाब सबसे बड़ी नदी है। और देखिए यदि बात करें हिमाचल प्रदेश की सबसे कम छोटी, सबसे छोटी नदी कौन सी है तो वो यमुना उसका सही उत्तर होगा। सबसे ज़्यादा जो जल विद्युत की क्षमता है वो सतलुज नदी में। सारे फैक्ट्स आपने याद रखने हैं। आगे हम रिवर्स के बारे में विस्तृत में चर्चा करेंगे। रेलवे लाइन कालका और शिमला के बीच में रेलवे लाइन बिछाई गई है। हिमाचल प्रदेश का जो पुराना किला है उसका नाम क्या है, कहाँ पे है? कांगड़ा में, याद रखिएगा काफ़ी फेमस है कांगड़ा किला, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी रियासत कौन सी है? त्रिगर्त है, दूसरी कुल्लू मानी जाती है। हिमाचल प्रदेश में जो प्रथम पंचवर्षीय योजना शुरू हुई थी 1951 टू 1956 है। और हेरिटेज सिटी के नाम से जिस नगर को जाना जाता है उसका नाम है मंडी। मंडी को छोटी काशी भी कहा जाता है। कल्चरल कैपिटल यानी सांस्कृतिक राजधानी भी हिमाचल प्रदेश की मंडी को ही कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश की विधानसभा के जो प्रथम चुनाव हुए थे नवंबर दो हज़ार इक्यावन में हुए थे और लोकसभा के चुनाव हुए थे हमारे इस प्रदेश में 1952 में। हाल ही में प्रश्न किसी परीक्षा में देखने को मिला था, रिसेंटली प्रश्न पूछा गया था। विश्व का सबसे पुराना जो लोकतंत्र है वो मलाना है, कुल्लू का लोकतंत्र है। तो स्टूडेंट्स आज इतना ही, आगे सीरीज को हम टू बी कंटिन्यू रखेंगे। आप गूगल प्ले स्टोर पे जाइएगा और वहाँ पे आपने टाइप करना है Elite Study और हमारा एजुकेशनल ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। इस ऐप से आपको बहुत ज़्यादा सहायता मिलने वाली है। उसके अलावा आपको पुलिस कांस्टेबल के लिए एक बुक हम सुजेस्ट करते हैं, आप हमारी वेबसाइट पर जाइएगा, वेबसाइट पर आपको एक किताब मिलेगी जिसके ऊपर लिखा होगा पुलिस कांस्टेबल। अभी तक की जितनी मार्केट में किताबें उपलब्ध है उसमें से हमें किताब बेहतर लगी, ठीक है। तो ये किताब आपको सहायता कर सकती है। आप उस किताब को भी हम हमारी website W W W dot Elite Study co dot in से ऑनलाइन घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। ये किताब को अपने पास जरूर रखिए क्योंकि आपको वीडियोस हमारे निरंतर सुनने हैं और उस किताब के साथ भी अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.